Hello, good morning viewers, welcome to back our channel. आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज की यूज़फुल वीडियो एंड तक देखिएगा। सबसे अच्छी बात है इस वीडियो की, आपको यहाँ एक रुपया भी खर्च नहीं करना है और ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, तो वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। पहला यूजफुल टिप हर इंसान के काम आने वाला है। तो यहाँ यूज़ किया है मैंने आटा और आप देख सकते हैं ये है मेरे पास fevi quick. हमने fevi quick की मदद से आज हम एक ऐसा जोड़ बना के रेडी करने वाले हैं जो कि कभी भी नहीं टूटने वाला है। तो देखिए, हमारे घर में कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी है जो कि टूटती रहती है। यह फ्रिज का एक पार्ट है जो कि आप देख सकते हैं टूट चुका है। इस तरह की कोई भी प्लास्टिक सी चीज़ें जो कि टूट चुकी है उन्हें जोड़ने के लिए आप इस ट्रिक को यूज़ कीजिएगा। अच्छा, अगर आपके पास fevi quick नहीं है ना, तब भी आप इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास है इसलिए मैं इसका यूज़ करके बता रही हूँ। आप इसकी जगह नेल पेंट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, जैसे मैं बता रही हूँ ऐसे ही आपने अप्लाई करना है। fevi quick का जो जोड़ होता है वो बहुत मजबूत होता है, इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है। आपने देखा होगा इसे यूज़ करने के बाद भी अक्सर चीज़ें टूट जाया करती है। कारण होते हैं क्योंकि उसके अंदर कहीं ना कहीं एयर रहती है जिसकी वजह से ये टूट जाते हैं। तो देखिए, उस एयर वाली जगह को हमने पूरी तरीके से फील करना है। सबसे पहले तो आपने इस तरीके से स्टिक कर लेना है। इसके बाद में आपने बिना टाइम बर्बाद करे हुए इसके ऊपर आटा डाल देना है। अगर आप fevi quick की बजाय नेल पेंट का यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर नेल पेंट को लगा दीजिए। उसके बाद में आप यहाँ पर इस तरीके से आटे को लगा दीजिए। इससे भी आप देखेंगे जो जोड़ है वो बहुत मजबूत होता है और बिल्कुल भी टूटता नहीं है। यूज़ हमने यहाँ पर आटा ही करना है। आप मैदा भी ले सकते हैं, बेसन भी ले सकते हैं, गेहूँ का आटा भी और मकई का आटा भी ले सकते हैं। और इसको ना इस तरीके से इसके ऊपर डाल देना है। अब आप देखेंगे ये जोड़ बहुत ज़्यादा मजबूत हो गया है। इसके अंदर थोड़ी बहुत भी जो एयर है ना वो नहीं रहती है, जिसकी वजह से ये बिल्कुल भी खुलता नहीं है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपने fevi quick का यूज़ किया है फिर भी जोड़ नहीं बनता है तो इस ट्रिक को यूज़ करके देखिएगा। fevi quick की जगह अगर आप नेल पेंट ले रहे हैं तो जितनी मात्रा में आप नेल पेंट लेते हैं उतनी ही मात्रा में आटा लीजिएगा। दोनों को अच्छे से मिक्स कीजिएगा और जिस भी चीज़ को आपने ज्वाइंट करना है, जो भी प्लास्टिक सरफेस है जिसे आपने ज्वाइंट करना है, पानी का मग्गा हो सकता है, पानी की बाल्टी हो सकती है, उसके बीच में आप लगा दीजिए। आप देखेंगे कि जोड़ बहुत ज़्यादा मजबूत होता है, बिल्कुल भी नहीं टूटता है। तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा आटा है उसे मैं हटा रही हूँ ताकि आप इसे क्लियर से देख पाएँ कि ये ट्रिक वाकई में काम करती है और रिजल्ट जो है वो हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि इसमें ना हमेशा थोड़ी बहुत नमी बनी रहती है फ्रिज के इनसाइड अंदर की तरफ, जिसकी वजह से बार बार खुल रहा था। तो मैंने नेक्स्ट टाइम इस पर आटा अप्लाई किया और इसका जो जोड़ है वो अच्छे से मजबूत बना रहा। चलिए देख लेते हैं आज का अगला यूज़फुल हैक। लहसुन छिलना बहुत ही बड़ा सिरदर्द भरा काम होता है। एक एक लहसुन को हमें छिलना होता है और इंस्टेंट हमें बहुत सारे लहसुन छिलना हो तो क्या करें। तो देखिए, यहाँ पर एक दादी जी हैं और ये जो लहसुन छिलने का जो तरीका बताई ना, मुझे बहुत आसान लगा। इन्होंने लहसुन को खोला और एक दरदरी सरफेस को चुनाव किया और वहाँ पर आपने देखा कि इन्होंने सिर्फ लहसुन को इस तरीके से हल्के से रब किया और जो छिलके हैं ना वो बहुत आसानी से निकल रहे थे। ना इन्हें इन्होंने धूप में सिखाया, इसका सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि यहाँ पर आपने छोटी बड़ी लहसुन सब एक साथ छील सकते हैं। बस हल्के हल्के से ना आपने रब करते जाना है। ध्यान रखना है, जब भी आप इस तरीके को अपनाते हैं, लहसुन उतनी ही छीलें जितनी कि आपने एक ही टाइम पे यूज़ करनी है। अगर आप बहुत ज़्यादा छील लेते हैं तो स्क्रबिंग की वजह से क्या होता है, उसकी सरफेस भी छील जाती है, जिसकी वजह से लहसुन लॉन्ग टाइम तक नहीं चलती है। तो कोशिश कीजिएगा उतनी ही लहसुन के लिए आप इस ट्रिक का यूज़ करें जितनी इंस्टेंट आपको चाहिए है। तो एक एक लहसुन को छीलने की बजाय आप इस ट्रिक को अपना सकते हैं। देख सकते हैं आप इनके हाथों की तरफ, बस ये लहसुन को पकड़ ही रही हैं और इसके जो छिलके हैं ना बहुत आसानी से निकल के बाहर आ गए हैं। उम्मीद करती हूँ ये दादी नानी वाले नुस्खे आपको पसंद आते होंगे। पसंद आते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही यूज़फुल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ।
घंटों का काम मिनटों में कर लो।
कुछ ही मिनट लगे इन्हें और ये जितनी भी लहसुन थी ना इन्होंने हाथों हाथ ही साफ करके मुझे दिखाई और मुझे ये ट्रिक सच में बहुत बढ़िया लगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको भी ये ट्रिक बहुत अच्छा लगी होगी। आपने भी इन्हें सुना होगा, घंटों का काम मिनटों में ये कैसे करती हैं। चलिए देख लेते हैं आज का अगला यूज़फुल हैक। जब भी हम महिलाएं मार्केट से चूड़ियाँ लाती हैं तो आपने देखा होगा इस तरह के बॉक्स में आती है। अक्सर ये जो बॉक्स होते हैं बहुत लॉन्ग टाइम तक नहीं चलते हैं और सबसे बुरी बात इन बॉक्स की ये है कि इसमें ना ऊपर से हमें पता नहीं चलता कि किस रंग की चूड़ियाँ इसके अंदर हमने रखी है। तो देखिए एक ट्रिक मैं आपको बताती हूँ, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और सबसे अच्छी बात है इसे हर महिला अप्लाई कर सकती हैं और ये फ्री का तरीका है। तो देखिए आपके घर में भी ना गर्मियों के मौसम में इस तरह की पानी की बोतलें बहुत सारी आती होंगी और भी चीज़ों के लिए हमारे घर में इस तरह की बोतल रखी होती है। जो इस तरह की पानी और जूस की बोतल का आज हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बोतल आपको दिखा रही हूँ। इस तरह की बोतल आपने लेनी है। कोशिश कीजिएगा अच्छी क्वालिटी की आप बोतल लें ताकि लॉन्ग टाइम तक ये चले। बिस्लेरी की एक लोकल बोतल है जो मैं आपको दिखा रही हूँ, अगर आपके पास ऐसी भी है तो भी चलेगा। आपने क्या करना है, इस बोतल में कुछ इस तरीके से कट लगाना है। आप चाहे ना तो ऊपर की तरफ भी इसे कट लगा सकते हैं। मैंने आधा हाफ ही कट लगाया है ताकि बोतल में किसी तरह की कोई धूल मिट्टी ना जाए। अब इसके अंदर आपने ये जो चूड़ियाँ वगैरह है ना, इसके अंदर आपने इस तरीके से इंसर्ट करते जाना है। अब आप इसके अंदर चूड़ियों को रखते जाइए। सबसे अच्छी बात ये है इन चूड़ियों को रखने के तरीके में आप ना बाहर से ही देख पाएंगे इसके अंदर कौन सी चूड़ी आपने रखी है। बार बार हम चूड़ियों के बॉक्स में जब चूड़ियाँ रखते हैं ना तो ज़रूरत हमें एक ही होती है, पर हम ना सारी चूड़ियों को बिखरा के देखते हैं क्योंकि हमें ऊपर से पता ही नहीं चलता है कि अंदर कौन सी चूड़ी रखी है। इसकी वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। पर अगर आप इस तरीके से इस प्लास्टिक बोतल के अंदर रखते हैं तो आप आराम से बाहर से ही देख पाएंगे कौन से रंग की या किस साड़ी के ऊपर आपने कौन सी चूड़ी पहनना है, उसके अकॉर्डिंग आप इसमें से चूड़ी निकाल पाएंगे। और इसमें भी ना बिल्कुल भी धूल मिट्टी नहीं जाते हैं। चाहे तो आप एक रबड़ भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। जिस तरीके से मैंने इसे कट करके दिखाया है, अगर आप इसे अपनाते हैं तो आप देखेंगे इसके अंदर तो ज़रा सी भी धूल मिट्टी नहीं जाएगी और आराम से ना आप इन चूड़ियों को निकाल भी पाएंगे। उम्मीद करती हूँ ये वाला हैक आपको पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं तो इसके ऊपर इस तरीके से ना प्लास्टिक भी लगा सकते हैं ताकि किसी भी तरह की प्लास्टिक की बोतल वजह से कोई भी स्क्रैचेस ना आए।
हर महिला के हाथ की साइज़ अलग अलग होती है, इसलिए आप बोतल का चुनाव ध्यान से कीजिएगा कि आपकी चूड़ियाँ किस बोतल के अंदर आती है। तो यहाँ पर एक जो बड़े कड़े आप देख रहे हैं, ये मेरे नहीं हैं, किसी और के हैं तो ये ना इसके अंदर आ नहीं रहे थे क्योंकि इनकी साइज़ छोटी है और इसके ऊपर नग भी लगे हुए हैं। तो इस तरह की जो चूड़ियाँ हैं ना, जो थोड़ी ज़्यादा ही महँगी है, जिनकी प्राइस करीब पाँच सौ से ऊपर है तो इनको आप इनके अंदर मत डालिएगा। अगर डालते भी हैं तो बड़ी बोतल का चुनाव कीजिएगा। ताकि आपके किसी तरीके से कोई भी पैसे का नुकसान ना हो। तो ये जो चूड़ियाँ मेरे हाथ में आप देख रहे हो, ये थोड़ी सी महँगी है तो मैंने इसके लिए ना बड़ी बोतल का चुनाव किया है ताकि अच्छे से ये चूड़ी इसके अंदर आ भी जाए और मेरी चूड़ियों को कोई नुकसान भी ना हो। तो उम्मीद करती हूँ ये फ्री वाला आइडिया आपको पसंद आया होगा। पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए देख लेते हैं आज का एक और कमाल का यूज़फुल टिप। सोया बड़ी बनाते वक्त एक सावधानी ज़रूर रखें, जब भी आप इसे बॉईल करते हैं, इसका झाग आपने हाथों हाथ ही निकालना है। इस झाग का हमें बिल्कुल यूज़ नहीं करना है और ऐसा नहीं है कि इसे ठंडा करने के बाद निकालना है। जैसे ही जैसे हम इसे बॉईल करते जा रहे हैं ना, वैसे वैसे ही इसका झाग निकालते जाना है। अगर आप सोच रहे हैं कि मैं इसे ठंडा कर लूँ, उसके बाद में निकालूँ तो ये सारा झाग वापस से बड़ी ऑब्जर्व कर लेती है। तो कोशिश कीजिएगा बॉईल करते वक्त ही इसका झाग इस तरीके से निकालते जाए। देखिए काफ़ी सारा झाग ना निकल के आया है और ये निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हमारी हेल्थ को बहुत ज़्यादा ये नुकसान करता है, इसमें यूरिक एसिड होता है। किचन में काम करते हुए अक्सर हमारे साथ ऐसी गलतियाँ हो जाती है। जल्दीबाजी में सही या हमारे अलावा कोई और किचन में जाता है तो वो बर्तनों को अगर गलती से गैस पे रख दे तो बर्तन पूरी तरीके से जल जाते हैं और ये बर्तन ना निकलते भी नहीं हैं। नॉर्मल बर्तन धोने के तरीके से इनके दाग धब्बे बिल्कुल भी बाहर जाने का नाम नहीं लेते हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इन दोनों बर्तनों को क्लीन किया है, उसके बावजूद भी आप इसके ऊपर दाग देख सकते हैं। तो इन्हें साफ़ करने का एक आसान सा ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ, इसे आप फॉलो कीजिएगा, आप देखेंगे इसके जो दाग धब्बे हैं वो निकल जाते हैं। आपने लेना है नींबू। नींबू हर किचन में होता है, इसी का हमें यूज़ करना है। एक और कमाल की चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, ये भी आपके किचन में ही अवेलेबल है। इसका यूज़ करते हुए आप इन काले काले बर्तनों को आराम से साफ़ कर सकते हैं। मैंने स्टील के सरफेस के लिए आपको बताया है, आप इसे एल्यूमिनियम और पीतल के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपने लेना है मीठा सोडा। मीठा सोडा हमारे खाने में यूज़ होता है, जिसे हम बेकिंग सोडा भी कहते हैं। नींबू के अंदर इसे इस तरीके से डाल देना है। और अब आप देखेंगे ये दोनों ना रिएक्शन करते हैं। आप दोनों को अच्छे से मिक्स करना है और आप देखेंगे जितने भी दाग धब्बे हैं ना, कुछ ही मिनट का आपको टाइम लगेगा। थोड़ा सा स्क्रबिंग यहाँ करनी होगी। अगर आप चाहते हैं इंस्टेंट रिजल्ट तो आप यहाँ पीताम्बरी का यूज़ कर सकते हैं, पर हर बार पीताम्बरी अवेलेबल हो घर में ये ज़रूरी नहीं है। तब हमें ना कुछ ऐसे ट्रिक भी पता होने चाहिए जिससे कि बर्तन जो है हमारे हाथों हाथ ही क्लीन हो जाए। थोड़ा सा मैंने स्क्रबिंग करी और आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी हद तक जो दाग धब्बे हैं वो निकल के बाहर आ गए हैं। स्टील के जले हुए बर्तनों के लिए आप इस ट्रिक को यूज़ करके देखिएगा। अगर आपको रिजल्ट अच्छा मिलता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी यूज़फुल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। चलिए मिलते हैं अगली ऐसी यूज़फुल वीडियो में जो आपके घर और किचन के काम को आसान बनाए। चैनल को एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा। देखने के लिए बहुत सारा आपका धन्यवाद।